हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है धीरज कुमार और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। आज जैसे कि आप देख रहे हैं स्लाइड में, आज का जो हमारा टॉपिक है क्या लिखा हुआ है, inequalities है, है ना। और inequalities में भी क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चंस करने आ जाना। देखो इससे पहले दो क्लासेस हो चुकी है, अगर आपने अटेंड नहीं करी है तो वो कर लेना, वो काफ़ी बेनिफिशियल है। क्या है, फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास में हमने कॉन्सेप्ट सीखे थे, ठीक है। यहाँ पर हमने कॉन्सेप्ट सीखे हैं कि किस तरीके से आप inequalities को डील करना है। इसमें मैंने काफ़ी डिटेल में बताया आपको दोनों क्लास में। अगर आपने ये दोनों क्लासेस देखी होंगी ना, फर्स्ट और सेकंड, तो आज के क्वेश्चनों में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, खुद ही कर लोगे, ठीक है। किसी की भी हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद ही कर लोगे। तो देखो आज मेरे पास ना 20 क्वेश्चन है और इसमें हम थोड़ा जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं और फिर हम धीरे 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 लेवल इसका बढ़ाएंगे। आज की क्लास नंबर है 3। फिर देखो जो क्वेश्चन बच जाएंगे ना, थोड़े और लेवल के, हाई लेवल के क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। इसकी 4 क्लासेस थी, मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में बताया था, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, है ना, 4 क्लासेस थी। तो पहली तो हो गई बेसिक क्लास कॉन्सेप्ट, सेकंड भी हो गई, आज थर्ड क्लास है। आज के है 20 क्वेश्चन है ना, 20 क्वेश्चन है। और अगली क्लास में भी आपके पास लगभग 20 से ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे, 20 या देखना पड़ेगा ना, याद नहीं है, 20 के अराउंड ही क्वेश्चन हो या ज़्यादा हो सकते हैं। तो करना क्या है, देखो जैसे आपको पता है इसमें IBPS और क्लर्क के लिए आपकी क्लासेस चल रही है। देखो जो टॉपिक है ना, जो टॉपिक वाइज आते हैं, जैसे कि inequalities, logs, blood relation, order ranking, और जितने भी टॉपिक बचते हैं, कोडिंग डिकोडिंग, वो सब इस क्लास में कंप्लीट होंगे, है ना। यहाँ पर भी आपके पास अराउंड 20 से ज़्यादा क्लासेस मिलेंगी और पूरे डिटेल में मिलेगी, मतलब पूरा एक एक उसको डिटेल में बताया जाएगा। और जो पजल आपको कहाँ से कवर करनी है, जो पजल है 50 प्लस मैं पजल करा रहा हूँ, 50 प्लस पजल्स, ठीक है, सारी पजल्स मिलेगी इसके अंदर आपकी। और ये अलग से सेशन चल रहा है, ठीक है, ये क्लासेस भी हो रही है साथ के साथ, आप देख सकते हो। तो देखो आज का क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन से पहले आपको पता है inequalities हमारा टॉपिक है और क्लास नंबर 3 है। देखो कल आपने जैसे कि नेक्स्ट जो प्रीवियस क्लास हुई थी उसमें सारा बेसिक कॉन्सेप्ट सीख लिया है, तो आज हमें कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, है ना। तो पहला क्वेश्चन ये है, तो करना क्या, आप इसको खुद कोशिश करो, है ना, चाहे वीडियो को पॉज करके कर लेना, मैं करवाता हूँ क्वेश्चन। क्या लिखा है, बी और वाई। तो देखो करने की अप्रोच क्या होती है इसमें, आपको पहले जब भी कभी भी क्वेश्चन आएगा आपके स्क्रीन पर ही आएगा, है ना, एग्जाम में स्क्रीन पर क्वेश्चन आएगा, तो आपको पहले स्टेटमेंट को रीड नहीं करना है, स्टेटमेंट से कोई लेना देना नहीं होता। हम कंक्लूजन पे जाएंगे, वाई की बात कर रहा है, बी की बात कर रहा है और वाई की कर रहा है, तो बी पर जाओ, बी पर, है ना, बी और वाई पर जाओ। तो मैंने क्या बताया था, बी से वाई के बीच में ही देखना है आपको, बी से वाई के बीच में बताओ सीरीज कहाँ से चल रही है, बी की तरफ से चल रही है और ग्रेटर की चल रही है। तो देखो एक बार तो ग्रेटर है, फिर ग्रेटर इक्वल, फिर ग्रेटर, फिर इक्वल, अपना आंसर निकालो, इसका आंसर छोड़ो। तो आप बताओ आप क्या आंसर बता सकते हो, यहाँ पर बी लिखा, यहाँ पर वाई लिखा, तो कहीं पर भी अगर ग्रेटर के सीरीज में ग्रेटर मिल जाए तो पहला प्रेफरेंस ग्रेटर को देते हैं। तो क्या बी ग्रेटर वाई पूछ रहा है, अगर ये पूछ रहा होगा तो सही करेंगे, अदरवाइज इग्नोर कर देंगे, गलत कर देंगे। तो हाँ यही तो पूछ रहा है, तो आप कहो ये बिल्कुल बात सही पूछ रहे हो आप, कंक्लूजन में ये तो 100% सही है, ठीक है।
अब जरा नेक्स्ट देखना, जरा नेक्स्ट देखो, यहाँ पर नेक्स्ट में क्या पूछा है, ए और एस। तो देखो इसी अप्रोच से करना है आपको, ए पर जाओ एस पर जाओ, है ना, ए पर जाओ एस पर जाओ, ए पर जाओ, एक मिनट, ए पर जाओ, हाँ ए पर जाओ एस पर, तो ए ये रहा, एस ये रहा। अब ए से एस के बीच पे जाने पे ध्यान से देखना क्या हो रहा है, एक बार देखो ध्यान से देखना, जल्दी से देखनी होती है सीरीज ये, ग्रेटर इक्वल ग्रेटर इक्वल और स्मॉलर इक्वल, यानी कि सीरीज ब्रेक हो गई। सीरीज ब्रेक का मतलब क्या होता है, मैंने पहले ही समझाया था, कोई भी दो सिंबल ऐसे आमने सामने आ जाए, दो सिंबल अपोजिट फेस कर ले दो वेरिएबल के बीच में, जिनके बीच में कंपेयर कर रहे हो, तो कह देना सीधी सीधी बात, हम नहीं जानते भाई इसका आंसर। तो बताओ क्या आंसर आएगा इसका। अब आइदर और तो आ नहीं सकता, वो चेक करने की जरूरत नहीं है, क्यों, आइदर और के लिए तो दोनों ही गलत होने चाहिए पहले। तो ऑप्शन नंबर 1 मतलब कंक्लूजन नंबर 1 सही है, तो आपका आंसर यहाँ पर होगा ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज, पहला ही कंक्लूजन फॉलो होगा, ठीक है। तो ये आंसर है पहले का। अब जरा नेक्स्ट पे आओ, देखो दूसरा क्वेश्चन है, एक मिनट यहाँ पर देखो दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, ठीक है। देखो आज तो हम क्वेश्चन कर रहे हैं क्योंकि हम कॉन्सेप्ट तो सीख चुके हैं, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए क्वेश्चन में, ठीक है। अब ये देखो कैसे करना होता है, जैसे कि एन और यू पूछा है तो सीधा कंक्लूजन पे एन और यू, एन पे गए यू पर गए, यू पर यू पर। अब बस एन से देख लो यू पर, अब एन की तरफ से देखता हूं तो एक बार तो ग्रेटर आ रहा है, एक बार इक्वल आ रहा है, तो बताओ आंसर क्या निकलेगा, एन ग्रेटर you होगा। अगर एन ग्रेटर है यू से, ध्यान से देखना इसमें गलती के पूरे पूरे चांस है, अगर एन ग्रेटर है यू से तो you smaller है, तो यही तो पूछ रहा है, है ना, एन ग्रेटर you तो 100% सही है ये आंसर। अब सेकंड वाला देखो क्या बोल रहा है, डी ग्रेटर you, तो डी पर जाओ, डी पर जाओ और यू पर आओ। जरा ध्यान से देखना, डी से यू, डी से यू के बीच में एक बार तो इक्वल का साइन है, एक बार ग्रेटर इक्वल, तो आप क्या इसमें प्रेफरेंस दोगे, बताओ अपना आंसर बताओ, इसका छोड़ो। तो हमें पता है कहीं पर भी ग्रेटर की सीरीज होती है सबसे पहले प्रेफरेंस ग्रेटर को देते हैं, पर यहाँ से लेके यहाँ तक तो ग्रेटर है ही नहीं अवेलेबल, तो कोई बात नहीं, अगर ग्रेटर अवेलेबल नहीं तो सेकंड प्रेफरेंस देते हैं ग्रेटर इक्वल को। तो ये आंसर दिखना चाहिए। तो आपको कहोगे ये तो भाई कुछ और पूछ रहा है, ये तो पूछ रहा है डी ग्रेटर you, आपको हम नहीं जानते, हमें नहीं पता इसके बारे में, यही तो बोलोगे C N D, C N D means can not be determine, क्या पता हो क्या पता ना हो, तो इसका आंसर हम नहीं बता सकते। तो इसका भी आंसर क्या आना चाहिए, only conclusion first is follows. ठीक है, देखो इस अप्रोच से करनी है, आज प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छी, फिर रही सही जो प्रैक्टिस बचेगी वो कल कर लेंगे नेक्स्ट क्लास में। देखो क्या लिखा है, के और ओ, है ना। अब के से जाओ ओ पर जाओ, तो के ये रहा ओ ये रहा, तो के से ओ के बीच में ध्यान से देखना, के से ओ के बीच में बता सकते हो, ध्यान से देखो, greater greater equal greater equal smaller, यहीं पर ही सीरीज ब्रेक हो गई। जब यहीं पर ही सीरीज ब्रेक हो गई तो आगे क्या निकालोगे आंसर, आपको हम नहीं जानते, हमें नहीं पता इसका आंसर, हाँ गलत कर रहे हैं। अब बोल रहा है एन और टी, एन ये रहा टी ये रहा, एन से टी के बारे में कुछ जानते हो, ध्यान से देखना, एन से टी के बारे में, तो एन की तरफ से देखोगे एक बार तो ग्रेटर, फिर ग्रेटर, फिर smaller, again series break, answer बता पाओगे। देखो कभी भी हमारा अगर आंसर नाइदर नोर आता है आएगा कई बार, तो उसको ऐसे मत छोड़ना, क्या पता आइदर और भी बन जाए। आइदर और के लिए कंडीशन क्या होती है, वेरिएबल सेम होनी चाहिए। तो देखो के और एन क्या बराबर है, के ओ एन के टी बराबर है क्या? पहले तो इसमें आइदर और आएगा ही नहीं, इतनी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों आइदर और क्यों नहीं आएगा? क्योंकि तीन साइन की रिक्वायरमेंट होती है जब आइदर और आता है सीरीज ब्रेक के केस में, क्योंकि देखो दोनों केस सीरीज ब्रेक हुए, सीरीज ब्रेक हुए ना, सीरीज ब्रेक ही तो हुई है यहाँ पर, तो तीन साइन है यहाँ पर, तो क्या है ग्रेटर, यहाँ पर ग्रेटर ही मान लो या सिमिलर मान लो उसको, तो इक्वल का साइन मिसिंग है, तो आंसर क्या आना चाहिए, नाइदर नॉर। चेक करने की जरूरत नहीं है, चेक जब करेंगे हम जब हमारे पास तीन साइन अवेलेबल होंगे, जब तीन साइन अवेलेबल ही नहीं है तो क्यों मेहनत करेंगे फालतू की, है ना। तो इसका आंसर क्या आएगा, neither conclusion one nor conclusion second follows. ठीक है, अब देखो हम फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखो जरा ध्यान से, तो क्या पूछ रहा है पहले P और E, P से E पर जाओ। अगर मैं P से E पर जाऊं, ध्यान से देखना क्वेश्चन में गलती होने के पूरे पूरे चांसेस के अंदर क्वेश्चनों में। K से P, तो K से E में जाने पर देखो सीरीज ब्रेक हो रही है, हाँ यहाँ सीरीज ब्रेक हो गई, दो सिंबल आमने सामने आ गए, कह दो हमें आंसर नहीं पता। अगला है F और K, तो F से K के बीच में आंसर इसे बता सकते हो? नहीं, कैसे बताओगे, यहाँ पर सीरीज ब्रेक हो रही है, आंसर नहीं पता। अब जल्दी जल्दी में क्या करेंगे, काफी लोग इसको क्या लगा देंगे, नाइदर नॉर। पर मैंने अभी क्या बताया था प्रीवियस क्वेश्चन पे, देखो जरा, मैंने कहा आइदर और जब चेक करेंगे जब तीन सिंबल होंगे। हाँ तीन सिंबल तो है भाई, एक बार ग्रेटर एक बार स्मॉलर इक्वल, पर आप तो कहोगे वेरिएबल तो दोनों अलग अलग है। देखो इस तरह का क्वेश्चन ना मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्लास में करवाया था। तो क्या करो, देखो देखो कहीं P और K बराबर तो नहीं है, P और F, हाँ P और F ध्यान से देखो, P और F बराबर तो नहीं है, P और F ध्यान से देखो, इसको जरा ऐसे लिखो, यहाँ पर स्पेस मिल जाएगा, P और E, और दूसरा है F और स्मॉलर K। तो ध्यान से देखना, देखो P और F बराबर है क्या भाई, P F कहाँ बराबर है, तो फिर क्या बराबर है, P के बराबर है, P और K, तो चलो कोई बात नहीं, तो P का नाम इधर लिखा हुआ है, अगर P इसकी जगह K लिख दूं कोई फर्क पड़ेगा, क्योंकि P और K तो बराबर है ना, P का नाम लिखो K का नाम लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। E और F देखो, E और F बराबर है क्या, E और F हाँ बिल्कुल बराबर है, लो E और F ऐसे चेक करना है। हाँ E का नाम लिखो या F का नाम लिखो या F का नाम लिखो या E का, एक में चेंज करना होता है ना, किसी में भी चेंज कर लो। लो मैं इसको इस बार F कर देता हूँ। अब बताओ ये दो वेरिएबल आ गए ना, दो ही वेरिएबल आए ना, तो अब मैं आंसर बता सकता हूँ, बिल्कुल बता सकता हूँ। कैसे, देखो पहले में क्या लिखा है P greater F, और दूसरे में लिखा है F smaller equal P। तो अब आएगा नहीं आएगा जरूर, मैंने बताया था जब भी हमारी सीरीज ब्रेक होगी तो तीन साइन की रिक्वायरमेंट होगी, तो तीन साइन बन रहे हैं, तो देखो इधर एक बार P fix कर लो, इधर ही F, तो पहले में क्या है P greater है F से, हाँ, और दूसरे में अगर P और F लिखेंगे तो क्या आएगा, देखो P इसमें क्या आएगा, ध्यान से देखना, इसमें बहुत लोग गलती करेंगे, ठीक है ना। इसमें क्या करोगे, तो इसमें क्या है बताओ, P greater ही तो है F से, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएगा P equal F, तो बना सकते हो क्या इधर हो, बना सकते हो आइदर और, कभी आइदर और नहीं आएगा। क्यों भाई, एक बार तो पी ग्रेटर होना चाहिए, एक बार सिमिलर एक बार इक्वल, पर इधर तो पी ग्रेटर ही आ रहा है, सिमिलर नहीं आ रहा, तो उसका आंसर नाइदर नॉर आएगा। ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन था, है ना, नाइदर नॉर। ठीक है, आगे देखते हैं, हमारा अपना क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। लिखा है एस ग्रेटर है एल से, तो एस और एल पे जाओ, एस कहाँ है, एस ढूंढो, एल ढूंढो, एस से एल पर जाओगे तो कहाँ, देखो जल्दी से देखना होता है, ग्रेटर की सीरीज चल रही है, हाँ, कहीं सीरीज ब्रेक तो नहीं है, और कहीं पर भी ग्रेटर नजर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो मैं कहूंगा नहीं एस ग्रेटर है एल से, 100% सही। अगला बोल रहा है आर स्मॉलर है वी से, तो आर स्मॉलर है वी, वी कहाँ है, वी ढूंढो, वी कहाँ पर चले गया, ये रहा। वी से आर देख लो या आर से वी देख लो, अगर आर से वी देखूं या वी से देखूं तो we greater हो गया ना आर से, हाँ तो we greater ही तो पूछा है आर से, तो दोनों सही होंगे, तो इसमें आंसर क्या आना चाहिए, both conclusion first and second follows, है ना, दोनों कंक्लूजन फॉलो होंगे। ठीक है, देखो अभी तक हमने 5 क्वेश्चन करे हैं ना, अभी और आगे बढ़ते हैं, अभी 15 क्वेश्चन रिमेनिंग है, ध्यान से देखो। अभी तो एक स्टेटमेंट वाले चल रहे हैं, देखो इस तरह के क्वेश्चन ना आपके क्लर्क में आते हैं और आरआरबी में पूछे जाते हैं, po में, क्लर्क में तो एक ही स्टेटमेंट वाला आता है, po में भी आते हैं, पर जैसे कि मान लो अगर 5 क्वेश्चन पूछे ना, 5 में से 3 आ जाएंगे एक स्टेटमेंट वाले, और क्लर्क में तो आते ही है ना। तो अब देखो ध्यान से देखो, बी और ए, बी पे जाओ ए पर जाओ, बी से ए पर जाओगे तो कहोगे सीरीज ब्रेक हो गई, क्यों, दो सिंबल आमने सामने हो गए, आंसर नहीं पता। जी और एम, जी ये रहा एम ये रहा, जी से एम पर देखो तो जी ग्रेटर एम होना चाहिए, है ना भाई, जी ग्रेटर एम होना चाहिए ना, पर ये क्या पूछ रहा है, जी स्मॉलर एम, 100% गलत, तो क्या आंसर आएगा, neither conclusion 1 nor conclusion second follows. ठीक है, यहाँ तक तो समझ आ ही रहा होगा। आगे देखते हैं, देखो अगला देखो क्वेश्चन है ई स्मॉलर ए, तो ई कहाँ है, ई ढूंढो और ए ढूंढो, ई से ए पर देखो स्मॉलर की सीरीज चल रही है, हाँ बिल्कुल बात सही है, ए की तरफ से देखो तो ग्रेटर है, तो मैं कहूंगा नहीं ई ग्रेटर है, ई ए ग्रेटर है ई से, क्यों, ग्रेटर की सीरीज में कहीं पर भी ग्रेटर आता है तो पहला प्रेफरेंस उसको देते हैं, तो यही तो पूछ रहा है, अगर ई ग्रेटर है ई से तो ई स्मॉलर है, 100% सही है। सेकंड देखो डी ग्रेटर है एम से, डी ये रहा एम ये रहा, डी ग्रेटर है एम से, गलत बात है, मतलब ये पूछ रहा है डी ग्रेटर है, नहीं नहीं डी तो स्मॉलर है, पर हमारा आंसर देखो क्या है, देखो यहाँ पर आएगा एम ग्रेटर है डी से, ओरिजिनल आंसर, पर इसने थोड़ा सा घुमा दिया तो उसको गलत करोगे, हाँ तो पहला आंसर आएगा फर्स्ट। ठीक है, यहाँ तक चलो और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पर, अब देखो क्या पूछ रहा है, एन और एस, एन एस, तो एन स्मॉलर एस, तो सीधी सी बात है एस ग्रेटर है क्या एन से, एन एस पर जाओ और एन पर जाओ, हाँ सही बात है, ग्रेटर की सीरीज चल रही है तो ग्रेटर अवेलेबल है कहीं, सही कहीं पे भी मिल जाए, बिल्कुल 100% सही है। अब बोल रहा है टी ग्रेटर है आर से, तो टी और आर बिल्कुल बात सही है। ठीक है, तो दोनों होंगे फॉलो, हाँ बहुत बहुत कंक्लूजन फॉलो होंगे इसके अंदर, या बोथ are true. ठीक है, आगे देखते हैं, देखो ये लिखा है ओ और पी, ओ और पी दोनों तरफ ओ पी है, तो ओ और पी से पहले अपना आंसर निकालो ओरिजिनल। ओ से पी के बारे में क्या डेफिनेट अपना आंसर जानते हो? यहाँ पर ओ लिखा, यहाँ पर पी लिखा, हाँ बिल्कुल जानते हैं। कहीं पर भी ग्रेटर आ जाए तो ग्रेटर को प्रेफरेंस देते हैं, तो ओ ग्रेटर होगा पी से, जब ओ ग्रेटर है तो ये तो गलत है 100%, तो ये वाला सही है। तो इसमें कौन सा आएगा, सेकंड कंक्लूजन फॉलोज। ठीक है, अब देखो क्या लिखा है, एम ग्रेटर इक्वल है जेड से और एम स्मॉलर इक्वल है वाई से। जरा ये देखना, ये अच्छा क्वेश्चन है थोड़ा सा। तो एम से मुझे वाई पर आंसर बता दो, आप कहोगे एम से जेड तक नहीं बता सकते, क्यों? सीरीज ब्रेक हो गई, सिंबल आमने सामने आ रहा है, आंसर नहीं पता। और ये क्या लिखा है, एम वाई, तो देखो एम वाई में भी कहाँ से बता पाओगे, जब एम जेड पर ही नहीं बता पा रहे तो वाई पर भी नहीं बता पाओगे। अब देखो करना क्या होता है, जब भी सीरीज ब्रेक होगी आइदर और आने के लिए तीन साइन की रिक्वायरमेंट होगी, तो ध्यान से देखो। पर आप कहोगे यहाँ पर तो वेरिएबल ही अलग है, अब ध्यान से देखना, यहाँ पर जेड और वाई बराबर है, जेड और वाई बराबर है, जेड का नाम लिखूं वाई का नाम लिखूं कोई फर्क पड़ेगा नहीं, नहीं, इसको काट के वाई कर दो, भाई जेड और वाई एक जैसे है ना। अब आप कहोगे इसमें चार सिंबल है, चार सिंबल नहीं है, तीन ही सिंबल है। इस तरह का क्वेश्चन कौन से क्लास में कवर था हमने। देखो अगर मैं इसको ओपन करूँ तो क्या आएगा, एम ग्रेटर वाई और एम इक्वल वाई, भाई यही तो आएगा। अगला क्या है, एम स्मॉलर वाई और एम इक्वल वाई, तो कितने साइन आ रहे हैं, तीन ही तो आ रहे हैं। अब देखो एक बात को दो बार कहोगे तो उससे कोई फर्क थोड़ा ना पड़ेगा, है ना। M greater Y, M equal Y, M equal Y, तीन ही माने जाएंगे, क्यों? क्योंकि तीन है। देखो सीधी सी बात है, ये दो स्टेटमेंट कंक्लूजन समझ लो, मतलब कि ये एक पर्सन है कोई कहने वाला और ये भी एक पर्सन है। अगर मान लो आपके दो कोई फ्रेंड है ना, और पहले ने कहा कि भाई एम इक्वल है वाई से और दूसरा भी वही कहता है एम इक्वल है वाई से, तो एक ही बात तो कह रहे हैं, तो एक ही बार कंसीडर करो ना इसको, ठीक है। तो ये तीन ही सिंबल आए, तो इसमें क्या आएगा, आइदर और, आइदर और आएगा, ठीक है। यहाँ तक देखो 10 क्वेश्चन हो गए हमारे, है ना। आगे देखो अगला क्या है, देखो टी से एम, तो टी ये रहा, एम ये रहा, टी से एम पे आंसर बताओ अपना original, T greater equal M ही आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो greater equal greater equal greater equal equal, तो ग्रेटर तो है नहीं, तो ये तो हम जानते हैं, पर ये तो कुछ और पूछ रहा, कहो नहीं पता, क्यों? क्योंकि टी ग्रेटर है एम से, हमें नहीं पता इसके बारे में, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। अगला टी और के बराबर है, गलत बात है, तो टी और एम, क्योंकि टी और टी ग्रेटर इक्वल है के से, पर आप देखो अगेन वही केस बन जाएगा। आइदर और लाने के लिए क्या होता है, एम और के बराबर है, हाँ भाई एम का नाम लिखो के का नाम लिखो, कोई फर्क पड़ेगा? देखो पहले स्टेटमेंट को ऐसे लिख सकता हूँ, T greater equal K, second लिख सकता हूँ टी इक्वल ए। अब आप कहोगे इसमें आइदर और कैसे आएगा? देखो आइदर और आने के लिए जब हमारी सीरीज ब्रेक होगी, जब तीन साइन की रिक्वायरमेंट होती है, पर यहाँ पर तीन सिंबल की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, क्यों? हमारे पास तो हमें तो डेफिनेट में पता है टी ग्रेटर इक्वल है एम से। हाँ यहाँ तो देखो अगर इसको ओपन करूं मैं, है ना, इस तरीके से, या तो टी ग्रेटर होगा के से या टी इक्वल होगा एम से, तो ये आंसर आना चाहिए आइदर और। देखो अगर ये सीधा आंसर आ जाता टी ग्रेटर इक्वल के तो मैं राइट कर देता, पर ऐसा तो नहीं है, है ना। तो आप कहोगे ये इसमें आइदर और आएगा। जितने साइन की रिक्वायरमेंट होगी उतने ही लेंगे, ज्यादा नहीं लेंगे, है ना। आप कहोगे भाई जरूरी नहीं है, वो तो सीरीज ब्रेक होता है, इसमें तो हम डेफिनेट पे जानते हैं ना, टी कभी भी स्मॉलर हो सकता है नहीं, या तो टी ग्रेटर होगा या इक्वल होगा, तो आइदर और आएगा इसमें, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही। आगे देखो, देखो आप थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा। अब यहाँ पर कितने स्टेटमेंट है, 1 2 2 या 2 ही है, नहीं 3 है। तो देखो क्या करेंगे, काफी लोग जो गलती करते हैं, मैं बताता हूँ क्या करते हैं वो लोग ना इनको कंबाइंड करते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया था कॉन्सेप्ट क्लास में, कंबाइंड मत करना, अगर कंबाइंड करोगे तो टाइम वेस्ट होगा। करके देखना, हमें सीधा जाना है। कैसे लिखा है, डी और ए, और टी को ग्रेटर मतलब टी कह रहा हूँ उसको, डब्ल्यू और ए, तो डब्ल्यू ये रहा, ए ये रहा, ए ये रहा, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा देखो इसके लिए आपको कैसे जाना पड़ेगा, तो पहले कॉमन टर्म ढूंढो इन दो स्टेटमेंट में, कुछ कॉमन नहीं है। अब इनमें देखो भाई इसकी हेल्प लो, तो टी से डब्ल्यू से जाओ जे पर, है ना, फिर जे से किस पर जाओ, किस पर जाओगे देखो ई पर, फिर ई से जाओगे ए पर। क्या आंसर बता पाओगे? देखो ऐसे डायरेक्ट करना है, अगर वैसे बनाओगे ना तो काफी टाइम वेस्ट होगा। देखो दोबारा देखो इसको, यहाँ पर जरा इसको इरेज ही कर देता हूँ, यहाँ पर पहले मैं इरेज कर देता हूँ। हम दोबारा समझते हैं, क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है क्योंकि इसको मुझे पता है काफी लोग ना कंबाइंड करके करेंगे और उसमें काफी टाइम वेस्ट होता है। देखो कैसे है, डब्ल्यू और ए कैसे जाओगे, देखो डब्ल्यू ग्रेटर इक्वल, हाँ, डब्ल्यू से जाओगे जे पर, जे से जाओगे ई पर, अब ई से आओगे ए पर, तो सीरीज ब्रेक नहीं हो जाएगी? ई यहाँ पर भी स्मॉलर है, यहाँ पर भी, और सीधी सी बात देखो, और शॉर्टकट तरीका क्या होता है, इसमें थोड़ा कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए। ए को स्मॉलर इक्वल करना है, पर ए तो यहाँ पर ग्रेटर इक्वल बनेगा, तो गलत बात होगी, ठीक है। अब लिखा डी स्मॉलर, तो डी स्मॉलर है, तो देखो डी और एस, तो डी ये रहा, एस ये रहा, कैसे जाओगे देखो, डी से जाओ जे पर, है ना, डी से जाओ जे पर और जे से जाओ एस पर, तो बता सकते हो, बिल्कुल बता सकते हो, है ना, तो बिल्कुल 100% सही है। देखो इस तरीके से हो जाएगा, मैं इसको कंबाइन करके बता देता हूँ, करना मत ये वाला काम। देखो ऐसे जाओगे जैसे कि डी स्मॉलर इक्वल जे, है ना, और J smaller D, D I S, तो एस ग्रेटर तो हो गया, बिल्कुल बात सही है। तो डायरेक्ट करने ही क्वेश्चन, ठीक है। इसको कंबाइंड अगर देखो मैं इसको कंबाइन करने चाहूँ तो बहुत टाइम लगेगा, मैं दिखाता हूँ देखो किस तरीके से करेंगे, काफी टाइम वेस्ट होगा। इसमें थोड़ी प्रैक्टिस अच्छी होगी ना तो सारे डायरेक्ट हो जाएंगे। कैसे देखो कैसे कंबाइन करोगे इसको, देखो बी लिखा, ई लिखा, डी लिखा और जे लिखा, जे लिखा ना, फिर जे से जाओगे कैसे, पता नहीं कैसे कंबाइन करोगे इसको, बहुत मैंने तो कभी करा नहीं है। डी डब्ल्यू का था, डब्ल्यू डब्ल्यू जे, डब्ल्यू कहाँ है, डब्ल्यू ये रहा, जे ये रहा, कुछ इसी तरीके से करते हैं शायद दो का ना। फिर एस, फिर ए और ई, ए और ई, तो काफी टाइम वेस्ट हो गया ना इसमें। अब देखो कैसे करोगे, डब्ल्यू से ए पे जाओगे, डब्ल्यू से ए पर, डब्ल्यू से ए पर जाने के लिए कैसे जाओगे, पहले डब्ल्यू से जाओगे इस पर, जे पर, फिर देखो यहीं पर ही आपकी क्या कहते हैं इस तरीके से सीरीज ब्रेक हो जाएगी, यहाँ पर ही सीरीज ब्रेक हो जाएगी, कहाँ से बताओगे। फिर डी और एस पे जाओगे, है ना, तो ये तो आ रहा है, यही तो मैंने बोला था सेकंड ट्रू है, पर ये डायरेक्ट करने क्वेश्चन इस तरीके से मत करना, इसमें करोगे ना काफी टाइम वेस्ट होता है, सेकंड ही फॉलो होगा इसका। सेकंड देखो, देखो इसमें तो और स्टेटमेंट बढ़ गई, इसमें तो पता नहीं कितनी स्टेटमेंट है, 4 नजर आ रही है मुझे। तो देखो के ग्रेटर सी, तो के पर जाओ, के ढूंढो, के ढूंढो, के कहाँ है, के कहाँ गया, के कहाँ गया, ये रहा। सी ढूंढो, ये रहा। अब कंबाइन करो उसको, कैसे देखोगे, देखो इन दोनों में कंबाइन करो, बस ये वाला स्टेटमेंट देखना है फिलहाल यहाँ तक, और ये वाला देखना है, ये अलग अलग स्टेटमेंट है। तो इनमें कॉमन ढूंढो, तो कॉमन क्या है, ई कॉमन आ रहा है, नहीं, एफ कॉमन आ रहा है, नहीं, you common आ रहा है, हाँ यू। तो कैसे जाओगे, ध्यान से देखना, के से जाओगे यू पर, है ना, के और यू बराबर है, और यू से जाओगे किस पर, सी पर, तो आ तो गया। अब के का नाम यू का नाम लिखो या के का नाम लिखो, बात तो सही है, तो के ग्रेटर आ गया ना सी से, इस तरीके से करना है, पहला 100% सही है। सेकंड देखो, सेकंड देखना, सेकंड क्या है, एस ग्रेटर करना है क्यू से, तो एस ये रहा, क्यू ये रहा, तो ये वाली स्टेटमेंट लेनी है और ये वाली कंबाइन करना है, तो वही तरीका है। तो ढूंढो, बी आ रहा है कॉमन, नहीं, एच आ रहा है, हाँ, तो एस से जाओगे एच पर, फिर एच से जाओगे इस पर, क्यू पर। अब मुझे एक बात बताओ, ज्यादा मत सोचो, यहां से यहां तक जाने पे ही सीरीज ब्रेक हो गई आपकी, है ना। अब एच से लेके क्यू पर सीरीज ब्रेक नहीं होगी, सिंबल आमने सामने आ रहे, कहां से आंसर बताओगे, ये नहीं आएगा, फर्स्ट ही फॉलो होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कितने हो गए, 13 हो गए। अब देखो ये काफी बड़े बड़े क्वेश्चन है इसमें। देखो ये आपका ट्रिक वाला क्वेश्चन है, मैं अब बताता हूँ कैसे मैंने ऐसा क्वेश्चन करवाया था कॉन्सेप्ट क्लास में। बी और यू, बी ढूंढो, बी कहाँ पर है, बी इधर ही है, और कहीं बी तो नहीं है, देख लेना कई बार कई जगह होता है, नहीं नहीं। अब मुझे एक बात बताओ, लिखा है बी को करना है स्मॉलर, अब हमारे स्टेटमेंट में बी या तो ग्रेटर है या इक्वल है। देखो अगर मैं इसको कंबाइन करने लगूं तो क्या बनेगा, या तो बी, देखो अगर कंबाइन करता हूँ या तो बी ग्रेटर इक्वल बन जाएगा, या अगर आगे सीरीज कंबाइंड हुई तो बी क्या होगा, ग्रेटर हो जाएगा, या सीरीज ब्रेक होगी तो आंसर होगा। किसी भी कंडीशन में क्या बी छोटा हो सकता है? जब हो नहीं सकता तो क्यों चेक कर रहे हो, टाइम वेस्ट है। बी तो स्मॉलर बन ही नहीं सकता। अब ध्यान से देखना, क्यू को क्या करना है, स्मॉलर करना है, तो अगेन क्यू यहाँ पर है, क्यू कभी स्मॉलर होगा, कभी भी नहीं होगा, तो ये भी नहीं आएगा। ठीक है, कितनी जल्दी क्वेश्चन हो गया ये वाला। तो इसमें आएगा नाइदर नॉर, आइदर और चेक करना नहीं है क्योंकि इसमें बनेगा ही नहीं, क्योंकि बी और ई बराबर ही नहीं होंगे, नहीं है ना, बी क्यू बराबर है, तो चेक ही नहीं करना। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, रिपीट हो गया शायद क्वेश्चन है ना, ये रिपीट हो गया, कोई बात नहीं। एक minute, B Q Q E, ठीक है, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, ठीक है, रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, इसको हटा दो, एलिमिनेट कर दो, ये रिपीट हो गया, बनाते समय शायद रह गया होगा, कोई बात नहीं। नेक्स्ट देखो, अब देखो क्या करना है। अब बोल रहा है वाई और जेड और वाई और जेड, दोनों तरफ वाई और जेड की बात है। तो देखो हमारे स्टेटमेंट में वाई कहाँ पर है, तो वाई ढूंढते हैं, नहीं मिला। तो आप कहोगे क्वेश्चन तो गलत बन गया सर, ऐसा क्वेश्चन मैंने कॉन्सेप्ट क्लास में करवाया था। देखो ऐसा होता है, इनइक्वलिटीज ये कहते हैं कि किन्हीं भी दो वेरिएबल के बीच में डेफिनेट में आंसर चाहिए तो सीरीज ब्रेक नहीं होनी चाहिए, और दूसरी कंडीशन ये कहती है कि उन दोनों वेरिएबल के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए। अब देखो y और z तो हमें पता ही नहीं है इनके बारे में, चाहे स्टेटमेंट में हो ना हो। तो क्या अगर मैं इसको ओपन करूँ तो y greater z या y equal z यही तो आएगा, और दूसरे में y smaller, तो आइदर और आएगा नहीं आएगा, आइदर और ही आएगा। क्यों? उसमें तीन साइन की रिक्वायरमेंट हो गई, फुलफिल हो गई पूरी। क्यों? देखो ये हमें पता नहीं है ना इन वेरिएबल के बारे में। अब यहाँ पर नहीं दे रखे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कहीं ना कहीं तो ये वेरिएबल होंगे ना, किसी दुनिया में तो होंगे, तो उसके लिए क्या आइदर और ही तो आएगा, है ना। यही तो होता है, अगर दो वेरिएबल के बारे में आपको नहीं पता है कोई बात नहीं, चाहे वो स्टेटमेंट में दिए हो ना दिए हो, अगर उनके बीच में तीन सिंबल आ जाए तो आइदर और कर देना, तो इसमें आइदर और आएगा, ठीक है, ये आइदर और आएगा इसके अंदर। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन हमने करा था। आप देखो ये थोड़े से इजी क्वेश्चन हो गए। लिखा है आर ग्रेटर ई, तो आर पर जाओ और ई पर जाओ, कॉमन टर्म क्या है एन, तो कैसे जाओगे? देखो कैसे जाओगे, आर से गए एन पर तो आर ग्रेटर हो गया एन से, है ना, और एन से यहाँ पर जाओगे ई पर, तो देखो सीरीज ब्रेक नहीं हो जाएगी, सीरीज ब्रेक हो तो रही है। एन देखो इधर भी ग्रेटर आ गया, इधर भी क्या कहते हैं, इधर भी स्मॉलर आ, देखो इस तरीके से दोबारा देखो, आर ग्रेटर हो गया एन से, फिर एन से जाओगे तो इस तरीके से कंबाइंड अगर करोगे तो इस तरीके से होगा, तो कहाँ से आ जाएंगे, है ना, यहाँ क्योंकि आर यहाँ पर भी स्मॉलर हो गया, यहाँ पर भी सीरीज ब्रेक, आंसर नहीं बता सकते। अब बोल रहा है जेड ग्रेटर है एन से, तो जेड एन कैसे जाओगे, यहाँ से तो सीधा दे रखा है, जेड से एन पर जाओगे तो क्या आएगा, देखो जेड की तरफ से देखेंगे तो एक बार ग्रेटर का साइन है, एक बार ग्रेटर इक्वल, तो क्या होगा जेड ग्रेटर एन, हाँ यही तो पूछ रहा है, ठीक है। तो क्या कंक्लूजन लगाओगे, सेकंड फॉलो होगा, ठीक है ना, इसमें सेकंड ही फॉलो होगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या लिखा है, वाई जेड, तो वाई कहाँ है, वाई कहाँ है, वाई ढूंढो, वाई ये रहा और जेड ये रहा, तो कैसे जाओगे, वाई ये रहा जेड ये रहा, तो वाई से जाओ एक्स पर, एक्स ही कॉमन है ना, और एक्स पे जाओ जेड पर, तो हमें क्या मिलेगा, वाई ग्रेटर इक्वल जेड मिलेगा ना, इस तरीके से मिलेगा ना, वाई ग्रेटर इक्वल जेड, है ना। अगर ये आंसर होगा तो मैं सही करूंगा, नहीं तो इधर और आ जाएगा। तो देखो अगर मैं इसको ओपन करूँ तो क्या आता है, वाई ग्रेटर जेड और वाई इक्वल जेड, तो यही तो ये पूछ रहा है, अभी तो करा था ऐसा क्वेश्चन, इधर हो रहा है इसके अंदर ना, option number 3, option number C बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब देखो क्या बोल रहा है, डी और सी, तो डी पर जाओ, है ना, डी पर जाओ और सी पर जाओ, कॉमन टर्म देखो, कॉमन टर्म एफ है, तो देखो इस तरीके से जाओगे, डी से एफ, डी से एफ जाओगे ना, और फिर एफ से सी पर आओगे तो क्या होगा बताओ, है ना। देखो डी से एफ और एफ से सी पर, तो सही बात तो है, क्योंकि देखो क्या कहता है इसके अंदर, एक मिनट, हाँ क्योंकि एफ और सी तो बराबर है, चाहे एफ का नाम लिखूं या सी का नाम लिखूं कोई फर्क पड़ना नहीं है। तो हो तो क्या डी ग्रेटर सी, डी बड़ा है सी, पहला तो 100% सही है। अब बोल रहा ए स्मॉलर, अब मुझे बात बताओ, ए तो यहाँ पर ग्रेटर आ रहा है, कभी यहाँ पर स्मॉलर बन सकता है और ए कहीं पर है नहीं, तो क्यों चेक करना इसको, क्यों टाइम वेस्ट करना है, तो ये तो कभी बनेगा नहीं, तो ये गलत हो गया, इसमें फर्स्ट ही फॉलो होगा। लास्ट क्वेश्चन है, देखो क्या लिखा है, आर ग्रेटर है एच से, तो आर ये रहा, एच ये रहा, कॉमन टर्म वाई, तो आर से एच पर जाओ, मतलब आर से वाई पर जाओ, और वाई और एच बराबर है, ये वाई का नाम लिखूं एच का नाम लिखूं कोई फर्क पड़ेगा कभी नहीं, तो बिल्कुल 100% बात सही है, वाई ग्रेटर है मतलब आर ग्रेटर है एच से। अगला है एन स्मॉलर है एक्स से, तो एन स्मॉलर है एक्स तो मतलब एक्स ग्रेटर है, तो कैसे करोगे, एक्स से जाओगे वाई पर, है ना, एक्स को ग्रेटर करना है ना, और वाई से जाओगे एन पर, तो आ तो रहा है, है ना, ये भी सही है, ये भी तो सही है। देखो ना ऐसे जाओगे और फिर यहाँ पर इसको कंबाइन करूँ, एक मिनट, तो ऐसे ही तो आएगा, तो ये इसमें दोनों आएगा, बोथ कंक्लूजन करो, ठीक है। तो यही क्वेश्चन थे, देखो आज हमने 20 क्वेश्चन करे और हमारे सारे कॉन्सेप्ट पहले से क्लियर थे, तो कितने जल्दी क्वेश्चन हो गए। अब क्या करना है देखो इसमें, अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, है ना, 20 क्वेश्चन और करने हैं हमें, और इससे लेवल और अप मिलेगा आपको, इससे लेवल थोड़ा सा और ज़्यादा मिलेगा। वैसे इसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, है ना, पर इससे थोड़ा सा लेवल मैंने आगे रखा है। अब क्या करना है देखो, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और ये यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लेना। अब नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, लास्ट क्लास है inequalities की, क्लास नंबर 4।